Hello friends, welcomes you Score hundred the complete success, a free competitive exam preparation channel. Subscribe for free videos. दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। सब्सक्राइब करने के लिए लाल बटन को दबाएं, साथ ही घंटी के बटन को ज़रूर दबाएं, जिससे आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। शेयर करें अपने दोस्तों को WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter, Blogger इत्यादि पर। एक लाइक ज़रूर करें। वीडियो पसंद आए तो कमेंट्स या सजेशन हमें प्लीज़ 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 ज़रूर भेजें। Thank you.
प्रश्न नंबर चौंतीस, सामाजिक विज्ञापनों पर निम्नलिखित दो कथनों ए और बी पर विचार कीजिए और सही उत्तर का चयन कीजिए। ए, सामाजिक विज्ञापन वे विज्ञापन जो समाज के लिए विस्तृत स्तर पर संदेश का प्रसारण करते हैं। बी, सामाजिक विज्ञापन केवल सरकार या राज्य द्वारा प्रस्तुत किए जाते हैं। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर तीन, ए सही है और बी गलत। प्रश्न नंबर पैंतीस, भारत का निम्नलिखित में कौन सा राज्य कलमक छापे के लिए लोकप्रिय है? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर तीन, आंध्र प्रदेश कलमक छापे के लिए प्रसिद्ध है। प्रश्न नंबर छत्तीस, निम्नलिखित जनजातीय समूहों में से कौन सा मुख्यतः उत्तराखंड में संकेंद्रित है? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर चार, भोटिया जनजाति उत्तराखंड में संकेंद्रित है। प्रश्न नंबर सैंतीस, लगभग 2000 वर्ष पूर्व निम्नलिखित में कौन सा शासक रेशम मार्ग पर नियंत्रण रखने के लिए सर्वाधिक प्रसिद्ध थे? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक, कुषाण शासक। प्रश्न नंबर अड़तीस, सहायक संधि के अंतर्गत ईस्ट इंडिया कंपनी ने कि, किन राज्यों के ईस्ट इंडिया कंपनी ने राज्यों के भारतीय शासकों को बाध्य किया? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर चार, उनकी कोई अपनी स्वतंत्र सैनिक शक्ति नहीं होगी, परंतु केवल कंपनी द्वारा सुरक्षा प्राप्त कर सकेंगे और इसके रखरखाव का खर्च उन्हें वहन करना होगा। प्रश्न नंबर उनतालीस, ओहम के विषय में निम्नलिखित में कौन सा एक तथ्य सही नहीं है? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक, ओहम राज्य कुलों में विभाजित था जिन्हें पाइक कहा जाता था। ये प्रश्न के संदर्भ में गलत है, जबकि ओहम राज्य समाज बहुत ही परिष्कृत था। बुराई भुइयां लोगों की पुरानी राजनीतिक व्यवस्था का दमन करके अहोम राज्य की स्थापना की गई थी। अहोम राज्य बेगार पर निर्भर था। ये सभी ओहम के विषय में सही है, जबकि ऑप्शन नंबर वन ओहम के विषय में सही नहीं है। प्रश्न संख्या चालीस, हैगियोग्राफी संबंधित है। हैगियोग्राफी का संबंध किससे है? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक, हैगियोग्राफी का संबंध संत की, संत के जीवनी लेखन से है। प्रश्न नंबर इकतालीस, निम्नलिखित में कौन सा एक उष्णकटिबंधीय घास स्थल है? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक, सवाना उष्णकटिबंधीय घास के स्थल होते हैं।
प्रश्न नंबर बयालीस, खाद्य सुरक्षा के विषय में निम्नलिखित दो कथनों ए और बी पर विचार कीजिए और सही उत्तर का चयन कीजिए। ए, कृषि के विकास का चरम लक्ष्य खाद्य सुरक्षा को बढ़ाना है। बी बी खाद्य सुरक्षा से अभिप्राय है कि प्राकृतिक आपदाओं के दौरान जब खाद्य सामग्री कमी होती है तब सभी लोगों को खाद्य सामग्री उपलब्ध कराना। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर तीन। ऑप्शन नंबर तीन प्रश्न का सही उत्तर है। ए सही है और बी गलत है। प्रश्न नंबर तैंतालीस, निम्नलिखित में किस एक को जीवाश्म ईंधन माना जाता है? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर, प्रश्न को रिपीट करते हैं, निम्नलिखित में से किस एक को जीवाश्म ईंधन नहीं माना जाता है? तो सही उत्तर है ऑप्शन नंबर तीन, जलाऊ लकड़ी जीवाश्म ईंधन नहीं है, जबकि कोयला, प्राकृतिक गैस, पेट्रोलियम सभी जीवाश्म ईंधन होते हैं। प्रश्न नंबर चौवालीस, निम्नलिखित में से कौन सा एक केवल तटीय क्षेत्रों में अत्यधिक विनाश कर सकता है? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक, सुनामी। प्रश्न नंबर पैंतालीस, पृथ्वी की सबसे आंतरिक परत किसकी बनी होती है या मुख्यतः बनी होती है? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर चार, निकल व लोहे की बनी होती है। प्रश्न नंबर छियालीस, निम्नलिखित में कौन सी एक आकृति नदी के निक्षेपण के कार्य का परिणाम है? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर चार, बाढ़कृत मैदान। अगला प्रश्न नंबर सैंतालीस, किसी भूकंप के दौरान रिक्टर स्केल की तीव्रता पर वस्तुएं गिरने लगती हैं। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर चार, पाँच से अधिक के पाँच से अधिक तीव्रता वाले रिक्टर स्केल की तीव्रता पर वस्तुएं गिरने लगती हैं। प्रश्न नंबर अड़तालीस, औपनिवेशिक काल के दौरान भारत में ब्रिटिश कला के आने के साथ निम्नलिखित में किस एक का चलन प्रारंभ हुआ था? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर तीन, परिप्रेक्ष्य विधि का। प्रश्न नंबर उनचास, लगभग 2000 वर्ष पहले वाराणसी एक प्रसिद्ध शिल्प केंद्र था जहां श्रेणी थे। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर दो, शिल्पकारों और व्यापारियों के संघ का। प्रश्न नंबर पचास, पांडुलिपियों और अभिलेखों पर निम्नलिखित दो कथनों ए और बी पर विचार कीजिए और सही उत्तर का चयन कीजिए। ए, पांडुलिपियां प्राय ताड़पत्रों अथवा भुज भूर्ज नामक वृक्ष की छाल से विशेष तरीके से तैयार भोजपत्र पर लिखे जाती थी। बी, अभिलेख पत्थर तथा धातु जैसी अपेक्षाकृत कठोर सतहों पर उत्कीर्ण किए जाते थे। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक। ए और बी दोनों सही हैं। प्रश्न नंबर इक्यावन, दिल्ली के सुल्तान दिल्ली के।
दिल्ली के सुल्तानों के शासनकाल में निम्नलिखित में कौन सी एक प्रशासनिक भाषा थी? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक, फारसी। प्रश्न नंबर बावन, बौद्ध धर्म में बोधिसत्व थे। बौद्ध धर्म में बोधिसत्व थे। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक, वे लोग जिन्होंने निर्वाण या प्रबोध प्राप्त किया। प्रश्न नंबर तिरपन, बौद्ध साम्राज्य नहीं, चोल साम्राज्य में सभा का सदस्य बनने के लिए निम्नलिखित में कौन सी एक शर्त नहीं थी? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक, उनकी उम्र 25 से 70 वर्ष के बीच होनी चाहिए, यह शर्त नहीं थी। जबकि उनके पास एक घर होना चाहिए, यह शर्त भी लागू होती थी। उन्हें वेदों का ज्ञान होना चाहिए, यह शर्त भी चोल साम्राज्य में लागू होती थी। उन्हें भूमि का स्वामी होना चाहिए जहां से भू राजस्व वसूला जा सके, यह शर्त भी चोल साम्राज्य में सभा का सदस्य बनने के लिए आवश्यक थी। जबकि उनकी उम्र 25 से 27 वर्ष 70 वर्ष के बीच होनी चाहिए, यह शर्त नहीं थी। प्रश्न नंबर चौवन, रॉलट अधिनियम 1919 का विरोध किया था क्योंकि? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर तीन, इसने अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता जैसे मौलिक अधिकारों पर अंकुश लगाया तथा पुलिस को और अधिक अधिकार दिए थे। प्रश्न नंबर पचपन, चाणक्य के अनेक विचार एक पुस्तक में लिखे गए जिसे कहा या जाना जाता है। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर चार, अर्थशास्त्र। प्रश्न नंबर छप्पन, गर्भगृह कुछ प्रारंभिक हिंदू मंदिरों का सबसे महत्वपूर्ण भाग था। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर तीन, वह स्थान जहां मुख्य देवी या देवता की मूर्ति को रखा जाता था, गर्भगृह कहा जाता है। प्रश्न नंबर सत्तावन, निम्नलिखित घास भूमियों में से कौन सी अमेरिकी मूल निवासियों का निवास स्थल है? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर चार, प्रेरीज घास के मैदान अमेरिकियों के मूल निवास स्थल हैं। प्रश्न नंबर अट्ठावन, निम्नलिखित में विशेष रूप से विशेष रूप से निर्मित तालाबों और पोखरों में मत्स्य पालन को जाना जाता है। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक, पिसीकल्चर के रूप में। प्रश्न नंबर उनसठ, बेरिंग जलडमरू मध्य पानी का संकरा भाग है जो जोड़ता है। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर दो, आर्कटिक महासागर और प्रशांत महासागर को। बेरिंग जल डमरू मध्य। प्रश्न नंबर साठ, इक्कीस मार्च और तेईस सितंबर को पूरी पृथ्वी पर दिन और रात बराबर होते हैं, इसका कारण है। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक, इक्कीस मार्च और तेईस सितंबर को पूरी पृथ्वी पर दिन और रात बराबर होने का मुख्य कारण है सूर्य की किरणें विषुवत वृत्त पर सीधी पड़ती हैं और इस स्थिति में कोई भी ध्रुव सूर्य की ओर झुका नहीं होता। प्रश्न नंबर इकसठ, सामाजिक विज्ञान के शिक्षण में प्रयोग की जाने वाली भाषा कैसी होनी चाहिए? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर तीन, तटस्थ और संवेदनशील। प्रश्न नंबर बासठ, लोकतांत्रिक संस्थानों पर प्रोजेक्ट करके दिखाया जा सकता है कि। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक, इनका विश्लेषण करके इनकी विशेषताओं और चुनौतियों को पहचाना जा सकता है। प्रश्न नंबर तिरसठ, संक्रियात्मक मूल्यांकन निम्नलिखित के लिए अनुपयुक्त है। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर तीन, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के दौरान प्रगति का आकलन। प्रश्न नंबर चौंसठ, वृत्त आरेख किसके लिए उपयोगी है? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर तीन, समग्र। समग्र के संबंध में किसी मूल्य को प्रदर्शित करना। प्रश्न नंबर पैंसठ, कक्षा छः की इतिहास की पाठ्य पुस्तक के प्रत्येक पृष्ठ की शुरुआत एक युवा लड़की या लड़के के द्वारा की गई। आपके विचार में पाठ्य पुस्तक निर्माता द्वारा यह रणनीति क्यों अपनाई गई है? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर तीन, विद्यार्थियों में पूछताछ तथा खोज की भावना को विकसित करना इसके लिए। प्रश्न नंबर छियासठ, आप अलाउद्दीन खिलजी या मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में एक किसान हैं और आप सुल्तान द्वारा लगाया गया कर नहीं चुका सकते, आप क्या करेंगे? उपयुक्त प्रश्न में किस प्रकार किसको बढ़ावा दिया जा रहा है? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक, इतिहास के संदर्भ में कल्पना को। प्रश्न प्रश्न नंबर सड़सठ, उच्च प्राथमिक स्तर पर भूगोल और अर्थशास्त्र एक साथ निम्नलिखित में सहायक हो सकते हैं। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक।
पर्यावरण संसाधन एवं विकास के मुद्दों के प्रति दृष्टिकोण विकसित करना। प्रश्न नंबर अड़सठ, रचनात्मक मूल्यांकन को कब किया जा सक, जाता है? रचनात्मक मूल्यांकन को कब किया जाता है? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर तीन, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के दौरान रचनात्मक मूल्यन को, मूल्यांकन को किया जाता है। प्रश्न नंबर उनहत्तर, कक्षा कक्ष में पक्षपात, भेदभाव और पूर्वाग्रहों को किसके द्वारा दूर किया जा सकता है? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर तीन, सामाजिक वास्तविकताओं के विभिन्न आयामों के बारे में परिचर्चा करके। कक्षा कक्ष में पक्षपात, भेदभाव, पूर्वाग्रहों को दूर किया जा सकता है सामाजिक वास्तविकताओं के विभिन्न आयामों के बारे में परिचर्चा करके। प्रश्न नंबर सत्तर, एक क्षेत्र के इतिहास के पाठ को, एक क्षेत्र के इतिहास के पाठ को शिक्षक बा अभी पढ़ा रही है, उसके विचार में बा को क्या करना चाहिए? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक, विभिन्न कला विधियों में समानताओं तथा परिवर्तनों पर प्रकाश डालना। ऑप्शन नंबर एक प्रश्न का सही उत्तर है विभिन्न कला विधियों में समानताओं और परिवर्तनों पर प्रकाश डालना। प्रश्न नंबर इकहत्तर, मूल्यांकन का उद्देश्य क्या है? सही उत्तर है मूल्यांकन का उद्देश्य शिक्षण अधिगम प्रक्रियाओं में सुधार लाना है। मूल्यांकन का प्रमुख उद्देश्य है शिक्षण अधिगम प्रक्रियाओं में सुधार लाना। ऑप्शन नंबर चार प्रश्न का सही उत्तर है। प्रश्न नंबर प्रश्न नंबर बहत्तर, सामाजिक विज्ञान के शिक्षण में ऐतिहासिक फिल्में उपयोगी हैं। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर तीन, विशेष सामाजिक संरचना के विभिन्न आयामों को या का सजीव चित्रण करने में। प्रश्न नंबर तिहत्तर, सामाजिक विज्ञान की पाठ्य पुस्तकों के प्रति क्या दृष्टिकोण होना चाहिए? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर दो, आगामी पूछताछ के अवसर के रूप में। सामाजिक विज्ञान की पाठ्य पुस्तकों के प्रति दृष्टिकोण आगामी पूछताछ के अवसर के रूप में होना चाहिए। प्रश्न नंबर चौहत्तर, तवा मत्स्य संघ मछुआरों की शाकाहारी समितियों का एक संघ है जो जंगलों से विस्थापित निवासियों के अधिकारों के लिए लड़ रहा है। अधिकारों के लिए लड़ रहा है किस राज्य में स्थित है? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर चार, यह मध्य प्रदेश में स्थित है। तवा मत्स्य संघ मध्य प्रदेश से संबंधित है। प्रश्न नंबर पचहत्तर, संविधान के अनुच्छेद बाईस में उल्लिखित फौजदारी दंड कानून के अंतर्गत प्रत्येक गिरफ्तारी, गिरफ्तार व्यक्ति को निम्न में से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं दिया गया है? प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक, पुलिस हिरासत में दिए गए इकबाल या बयान को आरोपी के खिलाफ सबूत के तौर पर इस्तेमाल किया जा सकता है। प्रश्न नंबर छिहत्तर, विधानसभा के सदस्य। विधानसभा के सदस्य, सही उत्तर है लोगों यानी जनता के द्वारा चुने जाते हैं। प्रश्न नंबर सतहत्तर, गठबंधन सरकार से अभिप्राय है। गठबंधन सरकार से अभिप्राय या गठबंधन सरकार का क्या अर्थ है? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक, चुनावों के बाद किसी भी दल को स्पष्ट बहुमत न मिलने की स्थिति में दो या दो से अधिक राजनीतिक दलों के बीच सत्ता की साझेदारी गठबंधन सरकार कहलाती है। प्रश्न नंबर अठहत्तर, उच्च प्राथमिक स्तर पर सामाजिक विज्ञान में शामिल हैं। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक, भूगोल, इतिहास, राजनीतिक शास्त्र, भूगोल, इतिहास, राजनीतिक शास्त्र, राजनीतिक विज्ञान तथा अर्थशास्त्र उच्च प्राथमिक स्तर पर सामाजिक विज्ञान में शामिल हैं। प्रश्न नंबर उनासी, सामाजिक विज्ञान शिक्षण का आधार पत्र किस पर बल देता है? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सामाजिक विज्ञान शिक्षण का आधार पत्र किस पर बल देता है? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक, विभिन्न मतों का सम्मान करना और विचारों पर विचारों व अभ्यासों का परीक्षण करना। प्रश्न नंबर अस्सी, सामाजिक विज्ञान की पाठ्य पुस्तकों में मानचित्रों और आरेखों का प्रयोग प्रासंगिक है क्योंकि वे, सही उत्तर है ऑप्शन नंबर चार, अवधा क्योंकि वे अवधारणा को स्पष्ट करते हैं। प्रश्न नंबर इक्यासी, कक्षा एक में परिचर्चा के लिए दिए जाने वाले सामाजिक आंदोलन के प्रतीक अध्ययन केस स्टडी में निम्नलिखित में या निम्नलिखित का होना आवश्यक नहीं है। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर एक, आंदोलन के समाधान। प्रश्न नंबर बयासी, कक्षा आठ के विद्यार्थियों को मानव संसाधन के अध्यापन के समय आप विद्यार्थियों में। प्रश्न नंबर सतासी, संयुक्त राज्य अमेरिका में नागरिक अधिकार आंदोलन शुरू हुआ था। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक, सभी अफ्रीकी अमेरिकन नागरिकों को समान अधिकारों का तथा जातीय विभेद की समाप्ति की मांग के लिए संयुक्त राज्य अमेरिका में नागरिक अधिकार आंदोलन शुरू हुआ था।
प्रश्न नंबर अठासी, भारतीय संसद के बारे में निम्नलिखित में कौन सा एक कथन सत्य नहीं है? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक, वित्त से संबंधित मामलों में संसद की मंजूरी सरकार के लिए महत्वपूर्ण नहीं होती है। यह भारतीय संसद के संबंध में गलत कथन है, जबकि संसद का सत्र चल रहा होता है तो उसमें सबसे पहले प्रश्नकाल होता है। भारतीय संसद के तीन अंग हैं, राष्ट्रपति, राज्यसभा और लोकसभा। हमारी व्यवस्था में संसद के पास महत्वपूर्ण शक्तियां हैं क्योंकि यह जनता का प्रतिनिधित्व करती है। ये सभी कथन भारतीय संसद के बारे में सही हैं, जबकि वित्त से संबंधित मामलों में संसद की मंजूरी सरकार के लिए महत्वपूर्ण नहीं होती, यह गलत है। अर्थात वित्त संबंधी मामलों में संसद की मंजूरी लेना सरकार के लिए महत्वपूर्ण होता है। प्रश्न नंबर नवासी, सामाजिक विज्ञान पढ़ाते समय एक शिक्षक का प्रयास होना चाहिए। सही उत्तर है ऑप्शन नंबर दो, तथ्यों, मूल्यों, आदर्शों पर बल देना चाहिए। प्रश्न नंबर नब्बे, ये सीरीज का अंतिम प्रश्न है। मान लीजिए सामाजिक विज्ञान की प्रस्तावित पाठ्य पुस्तक विद्यार्थियों के लिए कठिन है, आप क्या करेंगे? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक, विभिन्न प्रकार की पूरक सामग्रियां प्रदान करेंगे जिससे पाठ्य पुस्तक विद्यार्थियों के लिए सरल बन सके और वो आसानी से उसको पढ़ सकें या रीड कर सकें। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दें, साथ ही वीडियो को अपने मित्रों में शेयर ज़रूर करें व्हाट्सएप, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम इत्यादि सोशल नेटवर्क पर। साथ ही अगर आपने सब सब्सक्राइब नहीं किया है हमारे चैनल को अभी तक भी तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और घंटी के बटन को ज़रूर दबा दें जिससे आपको आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिल जाए। बने रहिए दोस्तों हमारे चैनल पर अगली वीडियो आने तक। धन्यवाद।